हेलो गाइज, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि C लैंग्वेज में strcmp function का यूज़ करके किस तरह से हम स्ट्रिंग को कंपेयर कर सकते हैं। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि strcmp function क्या काम करता है, और सिंपली इस वीडियो में हमें ये करना है, दो स्ट्रिंग इनपुट देनी है और चेक करना है वो इक्वल है या नहीं है, सेम है या नहीं है। So let's do it guys. तो प्रीवियस वीडियो में हमने बनाया था strings, हमने इनपुट ले ली थी एंड सिंपली अब हमें ये चेक करना था कि स्ट्रिंग बराबर है या नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हमने कैरेक्टर टाइप के एरे बना दिए, then एक डिफ वेरिएबल बना दिया, यूज़र को मैसेज दे दिया enter first string enter second string, दो strings इनपुट ले ली। Then हमने strcmp से दोनों का डिफरेंस कैलकुलेट कर लिया है। अभी हमने यहाँ पे चेक किया, अगर डिफरेंस बराबर है किसके, ज़ीरो के, तो हमने यहाँ पे प्रिंट करा दिया strings are equal, strings are equal और सेम। ओके, और एल्स पार्ट में हमने प्रिंट करवा दिया strings are not equal. Okay guys, now इसे सेव कर देते हैं, strcmp compare string and C source file. Now इसे हमने रन किया और यहाँ हमने इनपुट दे दिया तरुण एंड दूसरा भी हमने इनपुट दे दिया तरुण, तो strings are equal और सेम। Now एक बार और हमने रन किया, अभी यहाँ पे हमने इनपुट दिया, एक तो दे दिया तरुण, एक इनपुट दे दिया Varun, so strings are not equal. तो सिंपली हमने किया क्या, यहाँ पे चेक कर लिया इफ लगा करके कि डिफरेंस अगर बराबर है ज़ीरो के, इसका मतलब स्ट्रिंग सेम है, और अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है, यानी डिफ में नेगेटिव या पॉजिटिव कुछ भी आता है, इसका मतलब strings हमारी इक्वल नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इससे आपको strcmp के थ्रू strings को कंपेयर करना जो है वो समझ आया होगा। गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video guys.